My cooking and more channel को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन पे क्लिक करें मेरे आने वाले वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। आज हम बना रहे हैं एक बहुत ही बढ़िया घरेलू नुस्खा सर्दी, जुकाम और बुखार के लिए। इस काढ़ा को बनाने के लिए सिर्फ हमें दो ही चीज़ें चाहिए, पर यकीन मानिए ये बहुत ही ज़्यादा असरदार है। मैंने खुद इसे ट्राई किया है। मेरे फैमिली में जब भी किसी को सर्दी, जुकाम या बुखार होता है, मैं सबसे पहले इस काढ़े को बनाती हूँ। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। चलिए देख लेते हैं इस काढ़ा को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है आठ से दस पत्ते तुलसी के। इसे मैंने अच्छी तरह से धो लिया है ताकि ऊपर का जो धूल है वो निकल जाए। फिर हमें चाहिए काली मिर्च के दाने, वही आठ से दस दाने काली मिर्च के ले लें। काली मिर्च को हल्का सा कूट लेंगे। इसका पाउडर नहीं बनाना है हमें, अगर पाउडर बनाएंगे तो काढ़ा थोड़ा सा तीखा हो जाएगा। बस ऐसे हल्का सा कूट लें और अलग रख लें। अभी एक बर्तन में दो कप पानी ले लेंगे। फिर पानी के अंदर हम कुटी हुई काली मिर्च को और तुलसी के पत्तों को डाल देंगे। अभी बस सभी चीज़ों को हमें उबालना है। गैस स्टोव पे इसे चढ़ाएंगे और जब पानी में ऐसे उबाल आने लगे फिर गैस स्टोव के फ्लेम को लो पे करेंगे और इसे ढक के पंद्रह मिनट तक पकाएंगे। दो कप पानी को हमें रिड्यूस करके एक कप करना है। अभी पंद्रह मिनट हो चुका है, आप देख सकते हैं अभी ये आधा बचा है। इस स्टेज पे फिर हम गैस स्टोव को बंद कर देंगे और इसे ढक के थोड़ा सा ठंडा होने के लिए दो तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। फिर इसे छान लें और जब ये हल्का गुनगुना हो तभी इसे पिएं। सर्दी, जुकाम और बुखार में आप इसे दिन में दो या तीन बार पी सकते हैं, पर ध्यान रखें कि हमेशा आप इसे ताज़ा बनाएं और ताज़ा ही पिएं। और अगर ये काढ़े की recipe आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।